Hello students, Drishya Success Academy online classes में एक बार पुनः आपका स्वागत है। मैं विशाल सर एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि मैं लगातार अपने टीजीटी और पीजीटी स्टूडेंट्स के लिए जो कि अंग्रेजी विषय में तैयारी कर रहे हैं, साथ ही साथ आगामी परीक्षा सुपर टेट की परीक्षा जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मैं वीडियोस दे रहा हूं। और इसी क्रम में मैंने लिटरेरी टर्म से कनेक्टेड जो क्वेश्चंस के वीडियो हैं वो देना आरंभ किया है, जिसका पार्ट वन मैं दे चुका हूं। आज मैं आपके लिए पार्ट टू लेकर आया हूं, लिटरेरी टर्म्स पार्ट टू। और मुझे पूर्ण आशा है ये आपके आगामी एग्ज़ाम के लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण होगा और इसमें से कई क्वेश्चन आपको एग्ज़ाम में मिलेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका, who pioneered heroic couplet in English? किसको या कौन जो है वह हीरोइक कपलेट का अंग्रेजी में पायनियर कहलाता है? उत्तराखंड जीआईसी 2018 का क्वेश्चन है। ऑप्शन आपके सामने है Geoffrey Chaucer, William Langland, John Dryden, John Milton. और राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए जॉफ्री चौसर जो हैं वो कहलाते हैं हमारे pioneered heroic couplet in English. Question number two, identify the movement to which John Keble, Cardinal Newman, Pusey and R H Froude were strongly associated. आपको उस मूवमेंट का नाम बताना है जिसके प्रमुख लोगों में John Keble, Cardinal Newman, Pusey and R H Froude जैसे राइटर हुए। और ये राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन 2016 में पूछा गया प्रश्न है। और ऑप्शन आपके हैं the Broad Church, the Oxford movement, aesthetic movement और राफेलाइट ब्रदरहुड। और राइट आंसर होगा आपका द ऑक्सफोर्ड मूवमेंट. कौन सा? The Oxford movement. ये ऑक्सफोर्ड मूवमेंट जो था वो एक ऐसा मूवमेंट था जिसमें कि हाई कोर्ट के मेंबर्स थे इंग्लैंड के चर्च के, ठीक है, और इनमें ये सब थे आपके Cardinal Newman, Pusey, R H Froude etcetera. Next question आपका आता है question number three, a piece of literature which deals generally with the passing of oblique और loss of man and the things they value is. यानी कि लिटरेचर का वह पीस जो कि प्राय डील करता है पासिंग और लॉस ऑफ मैन में, थिंग्स दे वैल्यू is, जिनकी की वैल्यू की जाती है, तो उसको क्या कहते हैं? Option A elegy, option B sonnet, option C ode, option D ballad. Rajasthan public service commission 2016 का प्रश्न है। और जब कोई हमारा जाता है और उसकी याद में जब हम पोइट्री लिखते हैं तो क्या कहलाती है साहब? कहलाती है इलेजी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है question number four, Onomatopoeia is defined as, तो ओनोमेटोपोइया को अगर डिफाइन किया जाए तो क्या डिफाइन होगा उसका? ऑप्शन आपके सामने है। आरपीएससी 2016 का प्रश्न है। तो देखिए ओनोमेटोपोइया जहाँ साउंड की बात हो, साउंड सजेस्ट इट्स मीनिंग। तो देखिए a figure of speech where such words are used whose sound imitates the action means oblique sense intended, यानी कि ऑप्शन सी जो है वह आपका राइट आंसर है। ठीक है, now the question number five is the correct stress in the word particular is. अगर पर्टिकुलर शब्द में हम करेक्ट स्ट्रेस की बात करें तो वो कौन सा शब्द सही होगा? देखिए पी ए, उसके बाद stress R T I C U L A R, या पहले ही स्ट्रेस पी पे और फिर है पी ए आर और फिर stress T I C U L A R, या P A R T I पल्टी फिर कुलर। तो भैया पी ए आर पर टी कुलर, ये स्ट्रेस टी पर है, तो इसलिए ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। और राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन 2016 का ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट, हाइपरबोलेज। हाइपरबोल क्या है, उसको कैसे डिफाइन करेंगे? तो भैया हाइपरबोल को जब हम जानते हैं अतिशयोक्ति अलंकार कहा जाता है। जब बात को बहुत अधिक बढ़ा चढ़ाकर कहा जाता है तो हाइपरबोल होती है। तो इसमें जब हम देखते हैं ऑप्शन बी, तो उसमें लिखा हुआ है a figure of speech in which statements are exaggerated और एक्स्ट्रावेगेंट। ठीक, तो यही इसका आपका राइट आंसर होगा option B. Now the next question is question number seven, which of the given features is not attributable to lyric poetry. इनमें से कौन सा फीचर जो है वह लिरिक पोइट्री के अंतर्गत नहीं आता? तो ऑप्शन देख लीजिए, it is an expression of the poet's personal feeling hence subjective. B, it is spontaneous so sincere and effortless. C, it is bombastic in language. और D, it has music and melody. तो देखो ये तीन ऑप्शन जो हैं ए, बी और डी, ये तो लिरिक पोइट्री के एट्रीब्यूट करते हैं। अगर नहीं करता तो C, it is bombastic in language. ठीक, लिरिक पोइट्री में बॉम्बेस्टिक लैंग्वेज का यूज नहीं होता। और आरपीएससी 2016 का ये क्वेश्चन है साहब। अगला प्रश्न आपका आता है question number eight, which of the following does not contribute three unities, a popular component of a drama. Three unities के आपको नाम बताने हैं। जैसा कि यूनिटीज़ क्लासिकल ड्रामा जो क्लासिकल ट्रेजिडीज हुआ करती थी उसमें थ्री यूनिटीज़ दिखाई जाती थी, unity of time, unity of place, unity of action. तो कौन सी यूनिटी नहीं थी? तो option A unity of events जो थे उनका यूज नहीं हुआ करता था। और ये पीजीटी 2016 का क्वेश्चन है।
Next question, find out the figure of speech in he received a mortal wound. इस सेंटेंस में आपको सही फिगर ऑफ स्पीच बतानी है, कौन सी फिगर ऑफ स्पीच इसमें यूज हुई है, ठीक है ना साहब। तो ऑप्शन आपके सामने हैं, synecdoche, option B transferred epithet, option C metonymy और ऑप्शन डी लिटोटिस। ठीक, तो देखिए जब सेंटेंस कह रहा है he received a mortal wound, ठीक, तो इसमें नेचुरल सी बात कौन सी फिगर ऑफ स्पीच आपकी यूज़ हुई है, तो इसमें फिगर ऑफ स्पीच आपकी यूज़ हुई है ट्रांसफर्ड एपिथेप। और पीजीटी 2016 का भी, 16 का ये क्वेश्चन है आपका, ठीक है ना, ट्रांसफर्ड एपिथेप। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपका आता है question number 10। A 14 line poem in iambic pentameters consisting of 3 quatrains and a concluding couplet is known as. इसका आंसर हम सबको पता होगा, 14 लाइन की पोएम जिसमें इएम्बिक पेंटामीटर्स प्रयोग होते हैं, जिसमें 3 क्वाट्रेन्स और एक कंक्लूडिंग कपलेट का प्रयोग होता है, उसको क्या कहा जाता है साहब? तो बैलेड, शेक्सपियरियन बैलेड, एलेजी या लिरिक। शेक्सपियरियन बैलेड, पीजीटी 2016 का ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आता है आपका, if in a ballad a line or stanza is repeated but with an additional that advances the story it is called. किसी बैलेड में कोई लाइन या स्टेंजा जब रिपीट होता है लेकिन वह एडिशनल तौर पर स्टोरी को एडवांसमेंट करने के लिए प्रयोग होता है तो उसको क्या कहा जाता है? Referential repetition, incremental repetition, just repetition या नन। तो भैया इसका राइट आंसर होगा इंक्रीमेंटेड, इंक्रीमेंटल रिपीटेशन। और ये क्वेश्चन भी आपका पीजीटी 2016 से लिया गया। अगला क्वेश्चन है आपका एफोरिज्म मीन्स, एक टर्म है लिटरेरी टर्म एफोरिज्म, उसका मीन्स आपको बताना है। तो देखिए, ample use of simile and metaphor, B indirect way of saying something embarrassing or unpleasant, C a speech or writing glorify something or someone, या D short phrase that says something true or wise. तो एफोरिज्म का मतलब होता है सूक्ति। क्या होता है? सूक्ति, यानी कि संक्षेप में कोई बात कही जाए जो कि सत्य हो, बुद्धिमत्ता से भरी हो, तो उसी को हम क्या कहते हैं? एफोरिज्म। पीजीटी 2016 में ये क्वेश्चन पूछा गया था साहब। अगला क्वेश्चन अब आपका आता है, अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 13। एक शब्द है आपका एनिमोसिटी, इसका अर्थ आपको बताना है। तो एनिमोसिटी का अर्थ क्या होता है? तो कि option strong feeling of hatred, divergent opinion, indifference या एपैथी। और ये पीजीटी 2016 का क्वेश्चन है और राइट आंसर है आपका option A strong feeling of hatred. Next question आपका आता है, यूटिलिटेरियनिज्म का मीन्स आपको बताना है। यूटिलिटेरियनिज्म का मीन्स आपको बताना है। Option A doctrine of treating all human beings equal, option B belief that endorses greater happiness of the greatest member of number of people, C option है act of using everything for one's own belief, और option D act of seeking pleasure in material attainment. तो भैया यूटिलिटेरियनिज्म का मतलब होता है ऑप्शन बी, यानी कि belief that endorse greater happiness of the greatest number of people. Next question आपका आता है, which of the following terms is applied to a dramatic representation of serious and important action. तो जब सीरियस और इम्पोर्टेंट एक्शन की बात आ गई तो भैया ड्रामा में सीरियस एक्शन जो है वो हमारा काय में दिखाया जाता है? ऑप्शन डी यानी कि ट्रेजेडी। पीजीटी 2016 का ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आता है, among the following which does not consist of lines of iambic pentameter without rhyming. यानी कि नीचे दिए गए इसमें किसमें ऐसा होता है कि इएम्बिक पेंटामीटर का प्रयोग होता है वो भी बिना राइमिंग के। तो free verse, blank verse, heroic couplet, terza rima. तो आंसर आपका होगा ऑप्शन बी यानी कि ब्लैंक वर्स, और ये पीजीटी 2016 का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आता है, point out the figure of speech in the following statement. नीचे दिए गए स्टेटमेंट में आपको फिगर ऑफ स्पीच बतानी है, कौन सी फिगर ऑफ स्पीच का प्रयोग हुआ है। I see you coming out of a light blue car tomorrow. I see you coming out of a light light blue car tomorrow. कल मैंने आपको एक लाइट ब्लू कार से आ, आते हुए देखा। लिटोटिस, पन, पैथेटिक फैलेसी या इनुएंडो। पीजीटी 2016 का क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर होगा इनुएंडो। ठीक है ना, काय के कारण? लाइट ब्लू कार के कारण। ठीक है, जहां रंगों का प्रयोग हो। ठीक है, नेक्स्ट उसके बाद है आपका question number 18, an alternative name for prose epigram is. Epigram जो प्रोज होता है उसके लिए दूसरा नाम क्या प्रयोग किया जाता है? Option A aphorism, option C एपिग्रामो ग्रामोस्पो ग्रामोस ग्रामोप्सो और एपी प्रोसोनियम या एपोथेग्म। तो भैया इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन, तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन डी यानी कि एपोथेग्म। और ये टीजीटी 2016 का क्वेश्चन है। अगर एपिग्राम की बात करें तो एपिग्राम एक रिटोरिकल डिवाइस होता है जो कि मेमोरेबल, संक्षिप्त और सरप्राइजिंग सैटारिकल स्टेटमेंट को व्यक्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है क्वेश्चन नंबर 19, Lyric has been the most popular form of poetry during. Lyric जो थी वो मोस्ट पॉपुलर फॉर्म रही है पोइट्री की किस समय में? अर्ली एटीन सेंचुरी में, late eighteen century and early nineteen century, early twenty century या मिड ट्वेंटी सेंचुरी। टीजीटी 2016 का ये क्वेश्चन है और राइट आंसर है आपका option B, late eighteen century and early nineteen century. उसके बाद अगला क्वेश्चन आपका आता है question number 20। Question number 20 आपसे पूछा जा रहा है, the statement, the statement if I told you once I have told you a million times is an example of. यदि मैंने तुमको एक बार बताया तो मैंने आपको मिलियंस टाइम बताया, ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है? अंडर स्टेटमेंट, हाइपरबोल, टोन या सेटायर। भैया ये एग्जाम्पल है हाइपरबोल का, अतिशयोक्ति का। जब एक बार बताया तो इसका मतलब हज़ारों मतलब लाखों बार बताया, मिलियंस टाइम बताया, तो काय का हुआ एग्जाम्पल ये हाइपरबोल का। टीजीटी 2011 का ये क्वेश्चन है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपका आता है 21 number, the use of language to evoke a picture और एक concrete sensation of a person comma thing comma a place और एन एक्सपीरियंस। ठीक, इसको हम क्या कहेंगे? ऐसी भाषा जो कि एक चित्र, एक कॉन्क्रीट सेंसेशन, अ, को व्यक्त करे, एक व्यक्ति की, वस्तु की, स्थान की या एक्सपीरियंस की, तो इसको क्या कहा जाता है साहब? तो इसको कहा जाता है ऑप्शन बी यानी कि इमेजरी। टीजीटी 2011 का ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आपका आता है question 22, it was the best of time, it was the worst of time. ये कौन सी फिगर ऑफ स्पीच इसमें यूज हुई है? सिमिली, मेटाफर, एंटीथेसिस या ऑक्सीमोरन। तो भैया इसमें यूज हुई है आपकी एंटीथेसिस। क्या यूज हुई है? एंटीथेसिस। और ये एग्जाम्पल जो है वह चार्ल्स डिकेंस की novel a tale of two cities से लिया गया है। फिगर ऑफ स्पीच कौन सी है? एंटीथेसिस। टीजीटी 2011 का ये क्वेश्चन है। Now question number 23, bring an alarm clock clenched in the dark and silent room. TGT 2011 में ये क्वेश्चन पूछा गया। इसमें आपको फिगर ऑफ स्पीच बतानी है कौन सी यूज हुई है। Bring an alarm clock clenched in the dark and silent room. तो भैया देखो अलार्म क्लॉक, अलार्म क्लॉक का मतलब काय से? साउंड से, और साउंड काय में आता है हमारा? ओनोमेटोपोइया। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका आता है octave in a sonnet consist of. जो ऑक्टेव होता है सोनेट के अंतर्गत वह कंसिस्ट करता है, कितनी लाइंस उसमें होती हैं? 8 लाइंस, 6 लाइंस, 4 लाइंस और 10 लाइंस। तो इसमें होती हैं ऑक्टेव में 8 लाइंस। टीजीटी 2011 का ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है आपका question number 25, a story that ends with a happy resolution of conflicts faced by the main characters और कैरेक्टर।
यानी कि एक ऐसी कहानी जिसकी हैप्पी एंडिंग हो, ऐसी कहानी को क्या कहा जाता है साहब? तो ऐसी कहानी को हम सब जानते हैं क्या कहा जाता है। टीजीटी 2011 का ये क्वेश्चन है और जब हैप्पी एंडिंग की बात आती है तो हमारा राइट आंसर हो जाता है कॉमेडी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है question number 26, father of our country and the great emancipator are example of. इनमें से अगर हम ये सेंटेंस बोलें father of our country and the great emancipator, तो ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है? एनालॉगी का, एपिथेट का, एलेगोरी का या फॉइल का? तो भैया ये आपका एग्जाम्पल होगा ऑप्शन बी, यानी कि एपिथेट का। क्या एग्जाम्पल होगा? एपिथेट का। टीजीटी 2011 का ये क्वेश्चन है। एपिथेट जो होता है वह एक एडजेक्टिव या एडवर्बियल फ्रेज होता है, एडजेक्टिवियल फ्रेज होता है जो कि एक व्यक्ति या वस्तु को अप्लाई करता है और जोर देने के लिए ये बात कही जाती है, ठीक है ना। नेक्स्ट आपका आता है the seven line stanza used by medieval poets is known as. सात लाइन का स्टेंजा जिसको कि मध्यकालीन युग के कवि जो हैं वो प्रयोग करते थे, उसको क्या कहा जाता था? Option A terza rima, option B rhyme royal, option C tetrameter, option D internal rhyme. तो हम सबको पता है कि सेवन लाइन के स्टेंजा को राइम रॉयल कहा जाता है और टीजीटी 2011 का ये क्वेश्चन है। Question number 28, let's go to bed now. Let's go to bed now, इसमें कौन सी फिगर ऑफ स्पीच यूज हुई है? ऑक्सीमोरन, मेटोनिमी, पर्सोनिफिकेशन या पन? तो भैया इसमें यूज हुई है फिगर ऑफ स्पीच आपकी मेटोनिमी। कौन सी फिगर ऑफ स्पीच यूज हुई है? मेटोनिमी। और ये टीजीटी 2011 का क्वेश्चन है। मेटो, मेटोनिमी की अगर हम बात करें तो मेटोनिमी एक ऐसी फिगर ऑफ स्पीच होती है जिसमें कि एक शब्द या फ्रेज जो है वह दूसरे शब्द को सब्स्टिट्यूट करता है। जैसे कि let's go to bed now, अब बेड पर चलते हैं, इसका मतलब क्या हुआ? सोने चलते हैं, ठीक। तो इसलिए यहाँ मेटोनिमी फिगर ऑफ स्पीच हुई। Question number 29, love is an ideal thing, marriage is a real thing. प्रेम एक आदर्श चीज़ है, विवाह एक वास्तविक चीज़ है। तो इसमें कौन सी फिगर ऑफ स्पीच यूज़ हुई है? ऑप्शन आपके सामने है, ऑक्सीमोरन, मेटाफर, सिमिली या एंटीथीसिस। टीजीटी 2011 का क्वेश्चन है और राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन डी, यानी कि एंटीथीसिस। एंटीथीसिस में क्या, क्या होता है? रिटोरिकल टर्म है ये, जिसमें कि कॉन्ट्रास्टिंग आइडियाज़ को एक साथ लिखा जाता है। लव और मैरिज, यानी कि लव को आइडियल थिंग कहा तो मैरिज को रियल थिंग कहा है, इसलिए यहाँ फिगर ऑफ स्पीच एंटीथीसिस का प्रयोग हुआ है। और लास्ट आपका क्वेश्चन है आज के वीडियो का, Strophe, antistrophe and epode form a three part structure in. Strophe, antistrophe और एपोड एक स्ट्रक्चर का निर्माण करते हैं किसमें? क्लासिकल ओड में, ग्रीक कोरस में, मेडिवियल बैलेड में या पेट्रार्कन सोनेट में। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है क्लासिकल ओड में, और ये टीजीटी 2011 का ये क्वेश्चन है। तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको 30 बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन से आपका परिचय कराया, जिसमें कई क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जिनके आंसर आपको पता हैं, तो कई क्वेश्चन ऐसे भी हो सकते हैं जो कि शायद आपको क्लियर ना हो तो अब तक। तो आज के इस वीडियो से आपको वो क्लियर हो गए होंगे। I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर अवश्य करें। और यदि अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel. Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।